निर्वाचित जनप्रतिनिधि के द्वारा क्षेत्र में हिंदू देवी देवताओं के अपमान किए जाने का मामला सामने आया है, जिसमें प्रतिनिधि के द्वारा हिंदू देवी देवताओं का अपमान किया गया। हिंदू देवताओं के विरुद्ध अपमानजनक अश्लील टिप्पणी कर धार्मिक भावनाओं को आघात पहुंचाने से समाज के बड़े समुदाय के बीच संघर्ष की स्थिति पैदा करने एवं शांति भंग करने के संदर्भ में अखिल भारतीय ब्राह्मण समाज मध्य प्रदेश के मीडिया प्रभारी प्रभुदत्त दुबे ने प्राथमिकी दर्ज कराई है। गौरतलब है कि इस मामले में पुलिस अधीक्षक के द्वारा क्षेत्र में शांति व्यवस्था को कायम किए जाने के निर्देश थाना प्रभारी लालगांव को दिए गए हैं। उनके द्वारा शीघ्र समस्या का समाधान कराए जाने का आश्वासन दिया था। इस मामले में आरोपियों के विरुद्ध प्रकरण दर्ज कर कार्यवाही की जा रही है। घटना के संबंध में प्रभुदत्त दुबे ने बताया कि आरोपियों के द्वारा व्हाट्सएप मैसेंजर ऐप पर रौरा उन्मूलन ग्रुप के नाम से व्हाट्सएप ग्रुप चल रहा है, जिस पर लगभग डेढ़ सौ अलग अलग समुदाय के लोग सम्मिलित हैं। उक्त ग्रुप में दिनांक तेईस आठ दो हज़ार बाईस को प्रातः सात बजकर इक्यावन मिनट पर अखिलेश कुमार पटेल मोबाइल नंबर नौ छः तीन शून्य तीन आठ तीन पाँच तीन पाँच जनपद सदस्य वार्ड क्रमांक छह जनपद पंचायत गगेव जिला रीवा द्वारा हिंदू देवताओं की एक सूची बनाकर अमर्यादित संदेश को पोस्ट किया गया था। उक्त पोस्ट पर अभद्र अश्लील अपमानजनक टिप्पणी होने से उक्त ग्रुप में जुड़े हिंदू धर्म अनुलंबियों को भारी आघात लगा और समाज में हिंदू देवताओं के विरुद्ध अश्लील टिप्पणी करने पर लोगों में काफी आक्रोश व्याप्त है, जिस पर ग्रुप के सदस्यों द्वारा उक्त आपत्तिजनक पोस्ट पर आपत्ति की गई तो उक्त आपत्तिजनक पोस्ट पर ग्रुप के अन्य सदस्य रामजी पटेल मोबाइल नंबर आठ चार छह दो शून्य नौ एक एक सात छह से भी एक तस्वीर पोस्ट की, जिसमें शिव जी को अपमानित करते हुए अखिलेश कुमार पटेल ने अश्लील अभद्र पोस्ट का समर्थन किया। अश्लील पोस्ट के विरुद्ध लगातार प्रतिक्रिया आपत्ति बाबत सदस्यों द्वारा की जा रही थी। तभी उक्त ग्रुप के ही मुकेश चंदानंद मोबाइल नंबर छह दो छह शून्य सात छह एक दो दो आठ से उसी व्हाट्सएप ग्रुप में शिवलिंग को अपमानित करते हुए पोस्ट कर अखिलेश कुमार पटेल के अश्लील टिप्पणी का समर्थन किया था। आरोपियों द्वारा की गई पोस्ट से संपूर्ण समाज में हिंदू धर्म को मानने वाले लोगों के धार्मिक भावना को भारी आघात लगा, जिससे समाज के दो वर्गों के बीच संघर्ष पैदा होने की स्थिति निर्मित हो गई है। साथ ही कोई अप्रिय घटना घटित हो सकती थी। आरोपियों द्वारा आपत्ति करने वाले लोगों को अपमानजनक शब्दों के साथ डराया धमकाया जा रहा था। ब्राह्मण समुदाय जात विशेष को चिन्हित करके अपमानित किया जा रहा है, जिससे समाज के दो बड़े समुदाय के बीच वर्ग संघर्ष एवं शांति भंग होने की स्थिति व्याप्त है। उक्त आरोपियों द्वारा रौरा उन्मूलन सदस्य व्हाट्सएप ग्रुप में हिंदू देवताओं के संबंध में जो अश्लील टिप्पणी की गई है, इससे आहत ग्रुप के अन्य सदस्यों को, जिनमें मुकेश कुमार द्विवेदी, कृष्णकांत मिश्रा एवं पोस्ट को पढ़ने सुनने के उपरांत श्रवण कुमार गौतम, अश्वनी कुमार मिश्रा, विवेकानंद तिवारी को काफी आघात लगा, तो उक्त सबकी धार्मिक भावनाओं को आरोपियों द्वारा आहत करने का कार्य किए जाने पर चौकी लालगांव थाना गढ़ जिला रीवा में प्रकरण दर्ज किया गया।
इस मामले में पुलिस अधीक्षक नवनीत भसीन ने संवेदनशीलता के साथ प्रकरण को दर्ज किए जाने के निर्देश थाना प्रभारी को दिए और क्षेत्र में शांति व्यवस्था को कायम किए जाने हेतु आरोपी अखिलेश पटेल निवासी देवास, रामजी पटेल निवासी रौरा कोठार, मुकेश चंदानी देवास के विरुद्ध अपराध दर्ज कर धारा दो सौ पंचानवे, एक सौ तिरपन, चौंतीस एवं सड़सठ I T act के तहत प्रकरण पंजीबद्ध कर मामले में आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है।